So hello everyone and once again welcome to channel IELTS hacks. तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं स्पीकिंग मॉड्यूल के बारे में, जो कि है one of the striking module. और ये गाइस हमारा पार्ट टू वीडियो, अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा तो आप जाकर देख सकते हो। उसमें मैंने बताया था कि आप अपनी फ्लुएंसी को कैसे इंप्रूव कर सकते हो, एग्जामिनर को आपने कैसे फेस करना है। इसमें अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको Cue card कैसे लर्न करना है। तो ठीक है गाइस, इसमें आप पूरी वीडियो में आपको Cue card के बारे में बताऊंगा कि आपको कैसे Cue card को आंसर करना है। ओनली इन टेन सेकंड्स। आपको वन मिनट मिलता है Cue card प्रिपेयर करने के लिए, पर आपको मैं जो टेक्निक बताऊंगा गाइस उसमें आपका सिर्फ टेन सेकंड्स लगेंगे Cue card प्रिपेयर करने को, मे भी इससे भी कम ही लगे। तो उसके लिए गाइज आपको वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। तो चलो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले गाइज मैं आपको बता दूं कि हमने Whatsapp ग्रुप भी बना लिया है। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो आप जाकर ज्वाइन कर सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और कमेंट सेक्शन में भी दे दूंगा। Whatsapp ग्रुप में गाइज हम मटीरियल वगैरह शेयर करते रहेंगे। और गाइज हम जल्दी ही ऑनलाइन क्लास शुरू करने वाले हैं। आप ऐसा करो जल्दी से ग्रुप में ज्वाइन हो जाओ, और जो जो इंटरेस्टेड है ऑनलाइन क्लास के लिए, और जो ग्रुप का नंबर दिया होगा मेरा एडमिन, आप उसको बस मैसेज करो और मैं अपना फ़ोन नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। आप मेरे को मैसेज कर सकते हो अगर आपको ऑनलाइन क्लास लगानी है तो। तो गाइस अब बात कर लेते हैं आपको Cue card को कैसे प्रिपेयर करना है इन टेन सेकेंड्स। तो गाइस पहली बात तो ये, अगर आपको दोनों मैं बताऊंगा, अगर आपको Cue card के बारे में आता है और नहीं आता है। अगर तो आता है फिर तो आप इजीली आंसर कर दोगे। अब आपको कैसे आता होगा इसके बारे में थोड़ा सा बता दूंगा गाइस। तो गाइस ऐसा दुनिया में कोई भी इंसान नहीं है कि आपको मतलब एक मिनट दे और आपको बिल्कुल ही आप स्ट्रेंजर हो टॉपिक से, आपको बिल्कुल ही नहीं पता टॉपिक के बारे में, और वो टॉपिक को प्रिपेयर कर ले बिना कुछ उसके बारे में जाने। तो ऐसा गाइस कोई इंसान नहीं है जो एक मिनट में प्रिपेयर कर ले और दो मिनट के लिए बोले, क्योंकि गाइस लिखना तो बहुत आसान होता है, हम लिख सकते हैं जितना मर्जी, पर जब बोलने की बारी आती है ना एग्जामिनर के सामने, एग्जामिनर को फेस करना होता है, उसको उसी टाइम एग्जैक्ट जवाब देना होता है, मतलब उसको अपनी फ्लुएंसी दिखानी होती है, और फ्लुएंसी हम बिना सोच सोचे समझे एक मिनट में दिखा नहीं सकते। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको Cue card टेक्निक मतलब Cue card टेक्निक अप्लाई करनी है। वो क्या ट्रिक टेक्निक है उसके लिए गाइज आपको आपको जो मल्टीपल क्यू Cue कार्ड होते हैं, मल्टीपल क्यू Cue कार्ड होते हैं, तो उसको मतलब जो एक cue card multiple cue card में फिट हो जाए आपको वो वाले Cue card याद करने हैं। अब मैं गाइज आप ये कैसे करना है मैं आपको बता दूं। सॉरी गाइज थोड़ा सा फ़ोन मतलब शेक कर रहा होगा क्योंकि मैंने हाथ से पकड़ा हुआ है और एक हाथ से मैं लिख रहा हूँ, और वो भी हम ट्राईपॉड ले लेंगे जल्दी ही। तो आपको क्या करना है, आपको वन मिनट में मतलब आपको वन Cue card, आपको ऐसे Cue card प्रिपेयर करने हैं जो आपके हर टॉपिक में फिट हो जाए। एग्जाम्पल के लिए आप मैं आपको बता दूं, आपने एक पर्सन के बारे में Cue card बना लिया, ठीक है गाइस, आपने एक पर्सन के बारे में बना दिया। आपको अब क्वेश्चन आया कि डिस्क्राइब अबाउट योर टीचर, तो आपने भी उसमें यही सुना दिया। अगर आपको आया describe about your favourite person तो भी आपने सुना दिया।
फेवरेट पर्सन अगर आपको किसी ने पूछा कि आप, आपका एडवाइज़र कौन है, आप किससे सलाह लेते हो, ज़्यादातर आपका कोई फ्रेंड है, अगर फ्रेंड के बारे में पूछा तो भी आपने सुना दिया, कोई एडवाइज़र के बारे में पूछा तो भी आपने ऐसे सुना दिया। और गाइज आपको the person you like the most, ऐसे कि जि-, जितने भी आएंगे आपको मतलब एक Cue card याद करना है, उसको मल्टीपल Cue card में फिट कर लेना है। तो ऐसे to-, total guys Cue card इतने ही नहीं है, total 70 to 80 Cue card ही है। अगर आपके पास तो टाइम है तो आप रो-, रोज के 5 या 10 Cue card याद करो, इजीली आपके हो जाएंगे 80 Cue cards प्रिपेयर। पर अब आपके पास टाइम ही नहीं है तो आपको क्या करना है, आपको ऐसे Cue card याद करने हैं। ऐसे हाईली आपको 5 Cue card याद कर लेने हैं, ट्रेन, कोई पर्सन के ऊपर, कोई, कोई स्मार्टफोन के ऊपर, स्मार्ट कोई थिंग के ऊपर जो आप सबसे ज़्यादा आपको चीज़ पसंद है उसके ऊपर, मतलब आपकी कोई जर्नी होगी उसको मतलब इंसिडेंट वगैरह ऐसे आपको फिट कर देना है। ठीक है गाइस, ये तो हो गया हमारा 1। इस, इसमें मैंने आपको बता दिया कि आपको कैसे Cue card को, सारे क्यू, Cue card को इजीली याद कर लेना है। ठीक है, फिर भी गाइस इन केस अगर आपको कोई और Cue card आ जाता है जो आपका इनमें से फिट नहीं हो रहा, जो आपने 5-6 याद किए हैं मल्टीपल्स में से कहीं भी नहीं फिट हो रहा, तो आपको क्या करना है गाइस, उसके लिए हम आपको ट्रिक 2 बताएंगे कि आपको कौन सी सेकंड ट्रिक अप्लाई करनी है। तो गाइस उसके लिए होती है जैसे आपको डब्ल्यू एच फैमिली यूज़ करनी है गाइस, एक तो ये यूज़ करनी है और सेकंड चीज़ आपको क्या करनी है, आपको उसमें इंसिडेंट्स ऐड करने हैं। बिना इंसिडेंट के गाइस कोई भी आप कहानी को लंबी नहीं कर सकते। अब मैं आपको विद एग्जांपल बताऊंगा, जैसे डब्ल्यू एच फैमिली आप कैसे शुरू कर सकते हो। पहले सपोज किसी चीज़ पे Cue card आ गया, आपने पहले उसे बताना what, what हो गया, हाउ हो गया, वेन हो गया, वेयर हो गया। वेयर में भी दो हो सकते हैं कि वेयर कहाँ पर हुआ और आप कहाँ पर थे। वेयर हो गया, वेन हो गया, और क्या आ सकता है गाइज, मतलब जितने क्वेश्चन आपको सारे इसी में सीरियल वाइज ऐड करने, कोई उल्टा पुल्टा नहीं सुनाना गाइज, क्यों-, क्योंकि ये भी होता है आपको सीरियल वाइज सुनाने, ऐसे 5-6 क्वेश्चन होते हैं आपने हर के ऊपर, मतलब जैसे आपके टोटल 6 क्वेश्चन है, 6 आपके क्वेश्चन है, आपने पहले तो इंट्रोडक्शन देनी है सबसे पहले, मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपने इंट्रो देना 15 सेकंड्स का, 2 मिनट आपने बोलना है, उससे पहले ही एग्जामिनर रो-, रोक देता होता है, पर आपको फिर भी हमने लगा के चलना है कि 2 मिनट बोलना है। 2 मिनट में गाइस 120 सेकंड्स होते हैं, ठीक है। 120 में से आपको 15 मिनट इंट्रोडक्शन देनी है, ठीक है। आपके रह गए 1 मिनट 5 सेकंड, ठीक है। 1 मिनट 5 में से आपके जो 6 क्वेश्चन है, आपको हर एक क्वेश्चन के ऊपर 20 सेकंड्स आप मिनिमम बोलोगे, 15 से 20, 15 टू 20 सेकंड आप हर, हर पे बोलोगे, ठीक है गाइज। तो सीधा साफ है गाइज, 20 सेकंड भी बोलो तो 20 इंटू सिक्स वन ट्वेंटी होगा, इससे ज़्यादा ही हो गया गाइज, आपको जीरो फाइव बोलना है, 120 हो गया। अब उसके बाद अगर आपका फिर भी टाइम बच रहा है तो आपको क्या करना है, आपको एंडिंग करनी है। अब एंडिंग आपको मैं ब्यूटीफुल तरीका बताऊंगा कि आपको कैसे एंडिंग करनी है। आपने विद, आपने किसी ईडियम के साथ एंडिंग करोगे आपका बहुत ज़्यादा फायदा होगा। ईडियम आप यू-, यूज कर सकते हो to, to cut the whole story short. ये गाइस मैंने खुद यूज़ किया था अपने उसमें, अपने Cue card में। अब जब आप ये यूज़ करते हो ना तो एग्जामिनर को ये भी पता लग, लग जाता है कि आपका खत्म होने वाला, तो आपको पहले ही स्टॉप कर देता है। पर अगर नहीं भी करता तो भी कोई बात नहीं गाइस, हमारा टाइम वैसे भी हो चुका है। और आपने ये कर सकते हो to cut the whole story short या to cut the long story short, आप ऐसे लगाकर आपको जो आपने बताया उसकी समरी बता देनी है गाइस। ठीक है गाइस, जो आपने बताया उसकी आपने समरी भी बता देनी है अगर आपने ऐसा किया। तो गाइस आई होप आपको सब समझ आ गया। अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो मैंने अपना Whatsapp नंबर भी कमेंट में दिया है, आप मेरे से पूछ सकते हो। ऑनलाइन क्लास किसी ने लगानी है तो उसके लिए भी आप ज़रूर से बता देना गाइस, और ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना। ओके गाइस, सब्सक्राइब चैनल को जरूर कर देना और वीडियो को जरूर से लाइक कर देना गाइस। Okay, bye bye.